बाप ने राम रथ यात्रा को रोका और बेटा जो है भागवत कथा करा रहा है। भाई ने अपनी पत्नी को छोटा खींचकर, यानी कि बालों से खींचकर उसे घर के बाहर निकाल दिया और उसे दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर कर दिया। और छोटा भाई उसी लड़की के दादा के बारे में लिखता है कि वह तो एक महान आत्मा थे, आखिर ये डबल स्टैंडर्ड कैसा है। और आपको बताते चले कि सोशल मीडिया पर तेजप्रताप यादव और Tejashwi Yadav को लोग ट्रोल कर रहे हैं, कह रहे हैं कि बाप ने राम रथ यात्रा को रोका और बेटा भागवत कथा का पाठ पढ़ा रहा है। वहीं छोट बड़े भाई ने अपनी पत्नी को बालों से खींचकर उसे बाहर निकाल दिया, उसके साथ मारपीट की और छोटा भाई जो है उसी के दादा को महान आत्मा बता रहा है। ये कैसा डबल स्टैंडर्ड है और आखिर पूरा मामला क्या है, पूरा मामला इस तीन से पाँच मिनट की रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. इस वक्त की सबसे बड़ी खबर Bihar की राजधानी पटना से आ रही है, जहां लालू प्रसाद यादव के बड़े लाल तेजप्रताप यादव भागवत कथा का पाठ करवा रहे हैं और इसके लिए उन्होंने तमाम Bihar वासियों को स्नेह निमंत्रण दिया है। यानी कि तमाम Bihar वासियों को उन्होंने भागवत कथा में पहुंचने का अनुनय निवेदन किया है और कहा है कि लोग आएं और भागवत कथा का जो पाठ हो रहा है उसको सुने। अब इसके बाद सोशल मीडिया पर उनको काफ़ी ट्रोल किया जा रहा है। तेजप्रताप यादव से ये सवाल किया जा रहा है कि तुम्हारे पिता ने, यानी कि लालू प्रसाद यादव जी के बारे में कहा जा रहा कि उनके पिता ने राम रथ यात्रा को रोक दिया था और एल के आडवाणी को गिरफ्तार करवा दिया था जब लाल कृष्ण आडवाणी राम रथ यात्रा लेकर पटना पहुंचने वाले थे। और इसी दौरान लालू प्रसाद यादव Bihar के तत्कालीन मुख्यमंत्री हुआ करते थे और उस दौरान उनके आदेश पर ही लाल कृष्ण आडवाणी को गिरफ्तार कर लिया गया था, राम रथ यात्रा को रोक दिया गया था और लालू प्रसाद यादव के परिवार को सनातन विरोधी, हिंदू विरोधी कहा जा रहा है। और इसी बात के लिए सोशल मीडिया पर लोग तेजप्रताप यादव को काफ़ी ट्रोल कर रहे हैं कि पिता ने राम रथ यात्रा को रोक दिया। और लोग तो काफ़ी सारे अभद्र भाषा का भी प्रयोग कर रहे हैं, कह रहे हैं कि बाप जो है राम रथ यात्रा को रोकता है, बाप जो है राम पर सवाल करता है, भगवान पर सवाल उठाता है और बेटा जो है वो भागवत कथा का पाठ पढ़ा रहा है। वहीं आपको एक जानकारी देते चले कि दरअसल तेजप्रताप यादव की पत्नी ऐश्वर्या राय, तेजप्रताप यादव की पत्नी ऐश्वर्या राय उनसे अलग रह रही हैं और उन्होंने मामला भी दर्ज कराया था और मामला जो है घरेलू हिंसा का दर्ज कराया गया था और इस मामले में अभी कोर्ट में सुनवाई चल रही है। यानी कि तेजप्रताप यादव पर घरेलू हिंसा का आरोप लगता है। ऐश्वर्या राय जो कि तेजप्रताप यादव की वर्तमान में भी पत्नी हैं, हालांकि उन्होंने तलाक का आवेदन दिया हुआ है और तलाक का मामला भी कोर्ट में चल रहा है। लेकिन Bihar की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी पर भी ऐश्वर्या राय यानी कि बहू ने आरोप लगाया था कि खुद राबड़ी देवी जी ने उनके बाल पकड़कर उनके साथ मारपीट की थी। मीसा भारती पर भी यह आरोप लगा था और उसी आप कह लीजिए कि ऐश्वर्या राय कोई छोटे मोटे परिवार की बेटी नहीं है, बल्कि Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री दरोगा प्रसाद राय की वह पोती बताई जाती हैं। और आपको बताते चले कि आज से कुछ दिनों पहले जब दरोगा प्रसाद राय की पुण्यतिथि थी, उस समय Tejashwi Yadav ने आखिर क्या कहा है, जरा आप उसे सुन लीजिए। और हमारे बगल में जो स्क्रीनशॉट चल रहा है वो आपको नजर आ रहा होगा। दरअसल Tejashwi Yadav Bihar के पूर्व डिप्टी सीएम लिखते हैं कि महान स्वतंत्रता सेनानी और उच्च कोटि के राजनीतिक Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय दरोगा प्रसाद राय जी की जयंती पर कोटि कोटि प्रणाम, सत सत नमन एवं विनम्र श्रद्धांजलि। यानी कि एक तरफ जहां Tejashwi Yadav अपने भाभी के दादाजी की पुण्यतिथि पर उन्हें सत सत नमन करते हैं, महान आत्मा बताते हैं, स्वतंत्रता सेनानी बताते हैं, वहीं दूसरे तरफ उनके ही परिवार में उसी स्वतंत्रता सेनानी और Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री की पोती के साथ घरेलू हिंसा की जाती है। तो क्या आप इसे डबल स्टैंडर्ड नहीं कहेंगे? हालांकि देसी भाषा में बहुत सारे शब्दों का उपयोग किया जाता है जो कि हम मर्यादा में रहकर उन शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहते हैं, लेकिन ऐसे लोगों को ही डबल स्टैंडर्ड का कहा जाता है। एक तरफ जहां Tejashwi Yadav जातीय जनगणना की बात कर रहे हैं, पूरे देश भर में ये मांग की जा रही है, कांग्रेस के राहुल गांधी भी लगातार ये मांगे कर रहे हैं, Bihar में जातीय जनगणना हो चुकी है और कहा तो यहाँ तक गया था कि Bihar में जातीय जनगणना इसीलिए कराई जा रही है ताकि जो लोग पिछड़े निकल के आएंगे, जिन लोगों का विकास अब तक नहीं हो पाया है, जो लोग मुख्य धारा से नहीं जुड़ पाए हैं, सरकार उनके लिए योजना लाएगी। लेकिन आखिर एक साल लगभग बीत चुका है, क्या योजना आई, कितने लोग गरीबी रेखा से ऊपर आ गए, ये आज तक पता नहीं चल पाया। और जातीय जनगणना सिर्फ राजनीतिक लाभ लेने के लिए, राजनीति करने के लिए कराया जाता है और यही मांग पूरे देश भर में की जा रही है। हम ये नहीं कहते हैं कि आप जातीय जनगणना मत करवाइए, आपको जातीय जनगणना करवाना है एकदम कराइए, लेकिन हर धर्म के लोगों की जातीय जनगणना होनी चाहिए कि आखिर सनातन धर्म में अगर पचहत्तर जात है तो इस्लाम धर्म में कितनी जाति हैं, पारसी में कितनी जाति है, सिख में कितनी जाति है, क्रिश्चियन में कितनी जाति है। आप सभी धर्म के सभी जातियों की जनगणना करवाइए और तब करवाइए जब आपके पास कोई विजन हो, आपका कोई मिशन हो कि इनकी आर्थिक स्थिति में सुधार कैसे लाया जा सके, इनको मुख्य धारा से जो लोग पीछे हट गए हैं उनको मुख्य धारा में कैसे जोड़ा जा सकता है। वहीं दूसरी तरफ आपको बताते चले कि राहुल गांधी से ही वह संसद में ही केंद्रीय मंत्री ने सवाल कर दिया था कि आप बताइए कि आप किस जाति से हैं। राहुल गांधी से संसद में यह सवाल किया गया कि आप बताइए कि आप किस जाति से हैं, क्योंकि राहुल गांधी के नाना जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू, वो अपना टाइटल नेहरू लगाते थे। इंदिरा गांधी जो उनकी बेटी थी उन्होंने एक पारसी से शादी कर ली थी। अब राहुल गांधी के जो पिता हैं उन्होंने एक क्रिश्चियन से शादी कर ली और राहुल गांधी अपने आप को ब्राह्मण बता देते हैं, कभी मुसलमान बता देते हैं, कभी कुछ और बता देते हैं। और राहुल गांधी ही जातीय जनगणना की मांग कर रहे हैं, यानी कि जब जातीय जनगणना होगी तो भारत के हर व्यक्ति से उसके घर पर जाकर पूछा जाएगा और अधिकारी पूछेंगे कि आप किस जाति से हैं, आप ये बताइए। और जब राहुल गांधी जो ये मांग कर रहा है, दोहरा चरित्र देखिए इन नेताओं का, जब राहुल गांधी से ही उनकी जाति पूछी गई तब उन्होंने संसद में इसके लिए हंगामा खड़ा कर दिया कि आखिर उनसे किसी से भी जाति आप कैसे पूछ सकते हैं। तो इन नेताओं का दोहरा स्टैंडर्ड समझिए कि आप देश भर में जाति जनगणना करवाना चाहते हैं, लेकिन आपसे अगर आपकी कोई जाति अगर पूछ देता है तब आपको बहुत खराब लग जाता है, आपके आत्मसम्मान को चोट पहुंच जाती है। आखिर ये कैसा दोहरा रवैया है? इन सारे मामलों पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।